गुड मॉर्निंग दोस्तों welcome to my channel Karma blog. आज की सुबह इतनी सुहानी मौसम है, इतनी अच्छी मौसम है और आज इतनी अच्छी मॉर्निंग में सभी दोस्तों को, सभी व्यूअर्स को मेरा शुभकामनाएँ और आप सबको स्वागत है कर्मा ब्लॉग में। दोस्तों, मैं काफ़ी दिन पहले एक वीडियो बनाया था, जो वीडियो आ, एक इन्फॉर्मेशन, एक जनरल नॉलेज जिसके जो कि टॉपिक था इंग्लिश के बारे में। इंग्लिश किस हिसाब से आप उसको अपना जो उसमें पकड़ बना सकता है, पकड़ मजबूत कर सकता है, इंग्लिश का क्या इम्पोर्टेंस है। मेरा रिक्वेस्ट और एक सजेशन और इन्फॉर्मेशन था हर गार्डियंस के लिए जो अपने बच्चों को कम से कम एनकरेज करें और मतलब क्योंकि नहीं करने से कुछ ना कुछ तो ठीक है, तो कम से कम मैं ज़्यादा से ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, कम से कम तो कुछ उसको हेल्प करे, उसको इनकरेज करे, क्योंकि आप थोड़ा थोड़ा करके आप आगे आ सकता है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा नहीं बोलूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए आपका एक माइंडसेट करना पड़ेगा और अगर आप माइंडसेट बना लिया तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कर पाएंगे, क्योंकि जो न्यू जनरेशन में जो इंग्लिश का इम्पोर्टेंस देखा गया है, इसमें ये देखते हुए मैं ये मेरे को लगता है कि क्योंकि मैं पहले वीडियो में बताया था जो कि इसका इम्पोर्टेंस मैं खुद ये चीज़ फील किया, क्योंकि मैं जब किसी एक कमीशन के लिए किसी एक एग्ज़ाम का तैयारी कर रहा था तब इसका इम्पोर्टेंस क्या था। आजकल के बच्चे जो भी, जैसे मैं त्रिपुरा से बिलोंग करता हूँ, जो हमारा त्रिपुरा में जो कि सरकारी स्कूलें बहुत हैं, इंग्लिश मीडियम या प्राइवेट स्कूल बहुत हैं। जो भी प्राइवेट स्कूल है उसमें हमेशा प्योर इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ नहीं होता। दोस्तों, लैंग्वेज हमेशा प्रैक्टिस का बहुत महत्व है, प्रैक्टिस बहुत चाहिए लैंग्वेज सीखने के लिए। हमेशा एक कोई भी बात आप किसी से कंटिन्यूअसली आप उसमें लगे रहेंगे, करते रहेंगे, तो आपका इसका कैप्चर, आप उसके ऊपर पकड़ बना सकता है, उसको कैप्चर कर सकता है, आप उसको हमेशा दिमाग में एक आप उसको आपका याददाश्त ताज़ा हो सकता है। आपको इसको याद करने के लिए आपको एक आ, मतलब काफ़ी एक जो क्षमता है उसका, जो पावर है वो इंक्रीज़ होगा। अगर आप बात करेंगे नहीं, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे नहीं तो कहाँ से होगा।
दोस्तों, मैं जो चीज़ देखा हूँ, क्योंकि मेरा बच्चा खुद किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ता है और प्राइवेट स्कूल है, जैसे त्रिपुरा में काफ़ी सारा है प्राइवेट स्कूल, क्योंकि मैं त्रिपुरा से बिलोंग करता हूँ इसीलिए त्रिपुरा का बात कर रहा हूँ। ऐसे हर स्टेट में है। मैं कई सारा स्कूल देख चुका हूँ, प्राइवेट स्कूल। इंग्लिश मीडियम भी सेम है, जो भी इंग्लिश मीडियम स्कूल है उसमें भी इंग्लिश मीडियम है, लेकिन बात किया जाता है बंगाली से, अपना भाषा से बात करते हैं, अपना मदर टंग से बात करते हैं। सिर्फ क्लास में जो पढ़ाई होता है उसी दौरान वो पढ़ाएगा इंग्लिश, बात करेगा बंगाली से, अपना मदर टंग से। हर स्टेट में ऐसा ऐसे ही चल रहा है। लेकिन अगर उस बंदे को उस स्कूल में जब तक वो स्कूल में एंटर हुआ, जैसे मॉर्निंग में एंटर हुआ, कितना बजे भी एंटर हुआ, उसका स्कूल टाइमिंग जितना भी है, पाँच घंटे का, छः घंटे का, जो भी उसका स्कूल टाइमिंग है, वो स्कूल टाइमिंग स्कूल में एंटर होने का बाद से लेके स्कूल से आउट होने तक अगर उसका जो बात करने का, बातचीत का जो जो रूटीन है, जो उसका जो एक आ, सेट सेट प्रोसीजर है, अगर वो बनाया जाता, अगर वो बंदा स्कूल में घुसने से लेके स्टार्ट किया अपना बोलना और आउट होने तक स्कूल से, अगर वो बातचीत इंग्लिश से ही करे कि उसका गार्डियन से या गार्डियन को वहाँ मतलब नहीं होता है स्कूल के अंदर में, उसका दोस्त लोगों से, उसका टीचर लोगों से, उसका जो भी रिलेटेड है एजुकेशन से रिलेटेड जो भी बात, तो बंदा उसमें वही छोटा बच्चा वो काफ़ी उसका माइंडसेट, उसका माइंड फ्री होता है उस टाइम, वो वो चीज़ में ज़्यादा पकड़ बना सकता है वो। लेकिन हमारे स्कूलों में हमारा जो सिस्टम है, हमारा स्कूलों में आपको पढ़ाएगा इंग्लिश, लेकिन बात करेगा अपना मदर टंग से, बात करेगा बंगाली से, बात करेगा कोई अपना मणिपुरी से, कोई बात करेगा कोई और अपना नागामी से, जो भी बंदा जो भी स्कूल में पढ़ रहा है, सिर्फ बुक का पढ़ाई को छोड़ के वो अपना मदर टंग यूज़ करता है। अगर स्कूल वाले टीचर हो चाहे कोई भी हो, वहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया जाए। मैं मैं एक जगह पर ये फॉलो किया था, एक जगह पर मैंने ये प्रॉपर चीज़ देखा था, क्योंकि मैंने खुद वहाँ पर उस स्कूल में मैं कुछ काम से, ऑफिशियल काम से मैं वहाँ पर गया था, जो कि डन बॉस्को स्कूल बोलता है, शिलचर के, शिलचर है, शिलचर डन बॉस्को स्कूल। मैं उस स्कूल के में मैं जब इंटर हुआ तो वहाँ बच्चे लोगों का जो जो स्टैंडर्ड था बहुत हाई फाई था। बच्चे लोग स्कूल का गेट के अंदर एंट्री होते ही वहाँ पर आपका बोल बोल चाल पूरा इंग्लिश में हो जाता है। किसी बंदे का मुंह से, किसी छोटे बच्चे से लेके क्लास नाइन टेन तक था वो स्कूल, वहाँ पर अपना मदर टंग यूज़ करने का उनको अनुमति नहीं था। उनको ये परमिशन नहीं था कि वो अपना पेरेंट्स से भी मिले ब्रेक टाइम में या किसी भी टाइम में, वो जब तक स्कूल फिनिश ना हो, जब तक स्कूल टाइम ख़त्म ना हो, तब तक वहाँ पर दूसरा कोई लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं होता। दोस्तों, लैंग्वेज सीखने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए और बच्चों के लिए ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए। हम बड़े लोग के लिए थोड़ा सा उसमें आ, क्योंकि हमारा जो माहौल है, जो हमारा जो जो साथ में चलने वाले हैं, हमेशा सेम नहीं मिलते। बात करने के लिए हर बंदे को थोड़ा सा हेजिटेशन फील होता है, जिसके कारण बड़े लोगों को सीखने का थोड़ा सा दिक्कत होता है। अगर वो क्लास प्रॉपर क्लास अटेंड करे तो उनको भी सीखने में थोड़ा सा आ, जल्दी हो सकता है। अदरवाइज़ बच्चे लोग माइंड फ्रेश होता है, फ्री माइंड होता है, उसका खाली दिमाग होता है, उसको बाकी टेंशन होता नहीं। उसको पढ़ने का टाइम अगर उसको सिर्फ इसी चीज़ के ऊपर उसको प्रैक्टिस दिया जाए, उसको हर चीज़ का एक सेट रूटीन बनाया जाए, तो मेरे को लगता है, मैंने ये चीज़ फील किया कि उस डॉन बॉस्को स्कूल में हर बच्चे का जो नर्सरी से लेके क्लास टेन तक, मतलब मैट्रिक तक, जो भी टेन तक उस टाइम मैट्रिक था, टेन तक आ, उस स्कूल में जितना भी स्टूडेंट था सबके मुंह में एक ही वर्ड था, मतलब एक ही लैंग्वेज था, इंग्लिश, जो कि सीखने के लिए जो ज़रूरी है वो लोग वही सेट रूटीन बना रखा है। प्रैक्टिस हमेशा चाहिए। प्रैक्टिस कब होगा? जब आपके ऊपर इंस्ट्रक्शन किया जाएगा, आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि इस टाइम पीरियड में हम दूसरा भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे, सिर्फ यही यूज़ करेंगे, इस यही है आपका स्कूल का रूटीन, स्कूल का डिसिप्लिन। तो जाके हर कोई बंदा वहाँ पर, हर कोई स्टूडेंट अपना अंदर इम्प्रूवमेंट ला सकता है। हम लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों को अच्छा सिखा शिक्षा दे, अच्छा एजुकेशन दे, उसको अच्छा से अच्छा उसका मार्क लाए, कॉन्फिडेंट बढ़ाए उसका, तो बंदा प्रॉपर गाइडेंस उसको नहीं मिलता। माँ पिताजी को इतना नॉलेज नहीं होता, हर गार्डियन को इतना नॉलेज नहीं होता, हर गार्डियन को इंग्लिश आता नहीं। तो मैं स्कूल, जो भी प्राइवेट स्कूल्स है, जो भी गवर्नमेंट स्कूल्स है, सभी स्कूलों का जो टीचर लोग हैं, सबसे मेरा रिक्वेस्ट है जो कि आप लोग अगर कृपा करें, दया करें आप बच्चों के ऊपर, कम से कम आप जितना जानता है आप हेजिटेशन फील ना करें, आप अपने बच्चों जैसा उनके साथ बिहेव करें और अच्छा से उनको समझाएं, जिससे मेरे को लगता है बच्चों का फ्यूचर में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हर बच्चे के लिए। दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, मैं इसके लिए मैं किस हिसाब से उसका तरीका है मैं नेक्स्ट ब्लॉग में फिर आ रहा हूँ, इसको किस हिसाब से सीखना है। और भी कई सारा प्रोसीजर है सीखने का, ये जस्ट एक आ, एक, ये भी एक जनरल नॉलेज था जो कि हमारा यहाँ फॉलो नहीं किया जाता। ये इंडिया में ऐसे ही है, प्रेशर दिया जाता है, इंग्लिश आना चाहिए, लेकिन प्रोसीजर किसी को नहीं बताया जाता, रूटीन किसी को नहीं दिया जाता, किस हिसाब से करना है, डिसिप्लिन उस तरीके से नहीं बनाया गया स्कूलों का। तो मैं सबसे ये गार्डियन से, जितने भी गार्डियंस है, मैं सभी गार्डियंस को मैं बोलूँगा, जो भी पेरेंट्स मीटिंग वगैरह होता है उस मीटिंग में आप ज्वाइन करें और प्रिंसिपल से या टीचर लोगों से आप अपील करें कि स्कूलों में ऐसा होना चाहिए। अगर स्कूलों में माहौल ऐसा बने तो आपका बच्चा इम्प्रूवमेंट ज़रूर होगा, डिसिप्लिन सही होगा। दोस्तों, मैं नेक्स्ट ब्लॉग में आ रहा हूँ दूसरे पॉइंट के साथ। इस ब्लॉग में आज के लिए जय हिंद, जय भारत। अच्छा लगे तो कमेंट्स करना, शेयर करना और कोई भी आपका और सजेशन हो आप मेरे को सेंड करें, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट्स करें। जय हिंद, जय भारत।